जी नमस्कार, Lucknow nama यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए, साथ में बेल आइकन दबाइए, उससे आपको नोटिफिकेशंस आएंगे। लखनऊ विश्वविद्यालय उससे एफिलिएटेड कॉलेज की सारी जानकारी टाइम टू टाइम आपको मिलती रहेगी। ये नोटिस आप लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट से भी और हमने telegram पे पोस्ट किया है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। जिनका पीजी में अलॉटमेंट हो चुका है, जिनका एडमिशन हो चुका है, मतलब उनका अलॉटमेंट और फी रिसिप्ट आ चुका है, चाहे आज की बात करें जिन लोगों का आया है या अदर इससे पहले जितने भी कोर्सेज़ का आया है, अगर आपके पास अलॉटमेंट लेटर आपका आ चुका है तो 21 और 22 तारीख आप इस पर देख पा रहे हैं, 21 और 22 तारीख में जो डिपार्टमेंट आपका है वहाँ जाके अपना document verification कराइए। अब document verification में क्या-क्या लगेगा वो आपको मैं बता दे रहा हूँ। साथ में ये देख पाएंगे आप कि इसमें पहले से लिखा हो प्रोविजनल लेटर जो है आपका और फिर रिसिप्ट, ये तो लेकर जाना ही होता है आपको, ये आप छोड़ ही नहीं सकते। इसका जो फोटोकॉपी होगा वो आप लेकर जाएंगे, डिपार्टमेंट सबमिट करेंगे। साथ में कुछ और डॉक्यूमेंट्स लगते हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैंने नोट करके रखा है। ये आप देखिए, इसमें पहला तो आपका अलॉटमेंट लेटर हो गया, उसके बाद फ़ी रिसिप्ट हो गई, माइग्रेशन एंड करेक्टर सर्टिफिकेट, अगर आप लखनऊ विश्वविद्यालय या उससे अफिलिएटेड कॉलेज के छात्र नहीं हैं तभी ये लगता है, अदरवाइज़ आपका नहीं लगेगा ये चीज़। यूनिवर्सिटी या उससे अफिलिएटेड कॉलेज के हैं तो ये डॉक्यूमेंट आपका नहीं लगता है। और मार्कशीट, ऑल मार्कशीट का मतलब टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, यूजी की सारी मार्कशीट ओरिजिनल आपकी होनी चाहिए, ठीक है। इसकी सारी ओरिजिनल वहाँ पे बस वेरीफाई होता है, वो चेक करते हैं, ठीक है। तो उसमें first second third fourth fifth जितने सेमेस्टर हैं आपके या ईयर वाला भी आपका रहा है तो वो सारी मार्कशीट लगेंगी। गैप रहा है तो आपका गैप का एफिडेविट बनता है, वो आप बनवा लीजिएगा, ठीक है। बात करते हैं उसके बाद अगर आपका कैटेगरी है कोई E W S, O B C, S C, S T, तो इसका आपका एक सर्टिफिकेट का जो वो है वो लगेगा, उसकी फ़ोटोकॉपी शायद कुछ डिपार्टमेंट सबमिट करते हैं या कुछ डिपार्टमेंट वैसे वेरीफाई करके बस आपको वापस कर देते हैं। आपका ओरिजिनल सारा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, एक भी इसका डुप्लीकेट कॉपी नहीं, उस टाइम आपको ओरिजिनल है। आधार कार्ड और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी लेकर जाइएगा, उसकी भी ज़रूरत पड़ जाती है। कुछ डिपार्टमेंट सबमिट करते हैं, कुछ लोग नहीं सबमिट करते हैं, लेकिन दोनों ओरिजिनल और उसकी फ़ोटोकॉपी भी लेकर जाइएगा। उसके बाद अगर आपका कोई ये है O B C, S C, S T, तो इनके इनकम सर्टिफिकेट भी लगते हैं भैया। ये लोग इन अपना ओरिजिनल इनकम सर्टिफिकेट भी ले जाएंगे और इसका फ़ोटोकॉपी ले जाएंगे। इतने डॉक्यूमेंट जो होते हैं वो आपका document verification के टाइम पे ज़रूरत पड़ते हैं ऑफलाइन में। और ये आपको जो डिपार्टमेंट एग्जांपल एंशिएंट हिस्ट्री है तो आपको एंशिएंट हिस्ट्री के डिपार्टमेंट में जाएंगे, वहाँ क्लासरूम में सारे स्टूडेंट बैठे होंगे और वहाँ पे स्कॉलर्स होंगे या टीचर्स होंगे, वो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई करेंगे और उसके बाद आपको बता देंगे कि इस दिन से आपकी क्लासेस है, आके आप क्लासेस करिए। ये सारी चीज़ें होती हैं। और जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट करिए, उसका टीम रिस्पॉन्स ज़रूर करेगी। Thank you so much.